स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं CLASS 12th की ENGLISH और जो Flamingo बुक से Deep Water चैप्टर है उसके मोस्ट IMPORTANT MCQs आज हम करने वाले हैं, जो कि आपके BOARD EXAMS के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और आपको बताना चाहूँगा कि ENGLISH की हमारी ई बुक अवेलेबल है जिसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे प्लस MCQ. अगर आप लेना चाहते हैं ई बुक को तो आपको सिंपल सा प्रोसेस है, प्ले स्टोर पे जाना है, एकलव्य ऑफिशियल हमारा मोबाइल ऐप है, उसको डाउनलोड करना है और वहीं से फिर आगे जाके आप ई बुक को परचेज कर पाएंगे और पढ़ पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और आपको बताना चाहूँगा कि आप Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आपके सामने है। आपकी कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो तो आप आके मुझसे वहाँ पे पूछ सकते हैं। तो आज की जो ये वीडियो होगी ये, ये बेसिकली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे इसके अंदर, जिसमें से एक क्वेश्चन होगा और उसके चार ऑप्शंस होंगे। तो एक या दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका आंसर आपको बताना होगा मुझे, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर लिख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है who is the author of Deep Water. Deep Water के ऑथर कौन है? ऑप्शन ए है इसके लिए विलियम डगलस, ऑप्शन बी है अल्फोंस डोडेट, ऑप्शन सी है अनीस जंग और ऑप्शन डी है नन ऑफ this. तो Deep Water जो हमारा चैप्टर है, अगर आपको याद हो तो इसके जो ऑथर हैं वो विलियम डगलस हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन है आपके सामने, how old was Douglas when the misadventure took place. ठीक है, जब वो मिस एडवेंचर हुआ था तो डगलस कितने साल के थे? ऑप्शन ए है 9 इयर्स ओल्ड, ऑप्शन बी है 10 टू 11 इयर्स ओल्ड, ऑप्शन सी है 11 टू 12 इयर्स ओल्ड और ऑप्शन डी है 12 टू 13 इयर्स ओल्ड। तो ये जो मिस एडवेंचर हुआ था उस टाइम पे जो डगलस थे वो थे 10 टू 11 इयर्स ओल्ड। तो जो ऑप्शन बी है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब थर्ड क्वेश्चन है आपके सामने, name the treacherous river mentioned in the chapter Deep Water. वो कौन सा रिवर है जिसका नाम मेंशन किया गया है Deep Water चैप्टर में? ऑप्शन ए है याकीमा रिवर, ऑप्शन बी है टेटोन रिवर, ऑप्शन सी है ए एंड बी बोथ, क्या दोनों रिवर्स का नाम है, या फिर नन ऑफ these. तो याकीमा रिवर जो है वो सही आंसर हो जाएगा क्योंकि याकीमा रिवर का ही नाम आपको देखने को मिलेगा Deep Water में, जो कि एक ट्रेचरस जो है रिवर था। फोर्थ क्वेश्चन है अब, which word does the 18 year old boy use while bullying the author at the pool side. जब वो पूल साइड पे आपको याद हो विलियम डगलस अकेले बैठे होते हैं तो एक बुली बॉय आता है हट्टा कट्टा लंबा सा, तो वो क्या कह के विलियम डगलस को चिढ़ाता है? ऑप्शन ए है लैम्ब, क्या वो लैम्ब कहता है उसे, या वो उसको विलियम कह के चिढ़ाता है, या उसको स्किनी कह के चिढ़ाता है, या फिर गैरी कहता है उसे। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो स्किनी होगा। स्किनी का मतलब होता है दुबला पतला, ठीक है। तो वो जब आता है हट्टा कट्टा लड़का तो वो ये स्किनी वर्ड जो है ये कह के उसको वो बुली करता है। फिफ्थ क्वेश्चन है आपके सामने, the boy who threw Douglas into the pool was about 20 years old, या फिर 18 इयर्स ओल्ड, या फिर 22 इयर्स ओल्ड, या 15 इयर्स ओल्ड। जो जिसने लड़के ने उसको विलियम डगलस को धक्का दिया था पूल के अंदर, वो कितने साल का था? क्या वो 20 साल का था, या 18, या 22, या 15? तो अगर आपको याद हो तो वो लड़का जो था वो 18 साल का था, 18 इयर्स ओल्ड ही वाज, ठीक है।
सिक्स्थ क्वेश्चन है अब आपके सामने, what is the misadventure that William Douglas speaks about. वो कौन सा मिस एडवेंचर है जिसके बारे में विलियम डगलस बात करते हैं। ऑप्शन ए है यहाँ पे being pushed into the pool, option B है being swept by waves at a beach, option C है being trained by the instructor, और ऑप्शन डी है बोथ ए एंड बी। तो जो सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, आप इसमें देखोगे तो इसमें ये पहला मिस एडवेंचर भी सही है जो उसके साथ हुआ था। दूसरा वाला जो ऑप्शन बी है being swept by waves at the beach, ये भी एक मिस एडवेंचर था जो उसके साथ हुआ था। तो इसमें हम कह सकते हैं ऑप्शन डी करेक्ट होगा क्योंकि इसमें लिखा है बोथ ए एंड बी, यानी कि ए और बी दोनों सही हैं, तो इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अब सेवेंथ क्वेश्चन है आपके सामने, the famous quote on fear by Roosevelt is. अब आपके सामने कुछ मैं कोट्स बताऊंगा, आपको बताना है कि वो फेमस कोट कौन सा था जो कि रूजवेल्ट का है। ऑप्शन ए है इसमें all we have to fear is fear itself, या फिर all we have to fear is death itself, और ऑप्शन सी है all we have to fear is failure itself, या फिर all we have to fear is dangers itself. ठीक है, तो जो रूजवेल्ट का एक कोट है उसमें से जो सही होगा वो होगा हमारा all we have to fear is fear itself. जो ए है वो ऑप्शन वो सही हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन है आपके सामने, how did Douglas develop extreme fear of water. ठीक है, कब वो डर जो था उसके अंदर, डगलस के अंदर डेवलप होना शुरू हुआ। ऑप्शन ए है misadventure at Lake Wentworth, या फिर मिस एडवेंचर एट बीच, या फिर misadventure at Yakima river, या फिर misadventure at Y M C A pool. तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा Y M C A pool. ठीक है, वहीं से बहुत ज़्यादा जो है डगलस के अंदर एक्सट्रीम फियर जो है वो आ गया था। ठीक है, बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं ना वो जिस दिन उसने ढंग से सोया भी नहीं था वो, और बहुत ज़्यादा जब वो परेशान हो गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब नौवां क्वेश्चन है आपके सामने, what plans did he make to come to the surface of the pool. What plans did he make to come to the surface of the pool. वो सरफेस पे आने के लिए पूल के क्या प्लान करता है। तो ऑप्शन ए है try to jump and push himself up, या फिर शाउटेड, वो चिल्लाता है अंदर, या फिर क्राइड, वो मतलब क्राई करता है, या फिर नन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा कि जब वो डूब रहा होता है विलियम डगलस अंदर, तो वो ट्राई करता है जंप करने का, और फिर वो अपने आप को पुश हिमसेल्फ अप, ऊपर की तरफ पुश करने की भी कोशिश करता है। तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अब टेंथ क्वेश्चन है आपके सामने, why has the author given an autobiographical note in deep water. ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन ए है वो है because of fear of swimming, या फिर पीपल या फिर स्विमिंग इंस्ट्रक्टर, या फिर because of fear of water. ठीक है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, क्योंकि यहाँ पे जो ऑथर हैं विलियम डगलस, उन्होंने जो ये ऑटोबायोग्राफिकल नोट दिया है Deep Water के अंदर, ये इसलिए दिया है क्योंकि because of fear of water, क्योंकि वो पानी से डरते थे, उनका जो पानी का डर था उसके बारे में उन्होंने ये पूरा एक ऑटोबायोग्राफिकल नोट दिया है, अपनी कहानी बताई है। ठीक है, अपनी ऑटोबायोग्राफी। इलेवेंथ क्वेश्चन है आपके सामने, which statement aptly conveys the message of the story deep water. ये क्वेश्चन ध्यान से सुनना, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना पड़ेगा। Which statement aptly conveys the message of the story deep water. Option A है fears are dangerous, option B है old fears return, option C है मोस्ट फियर्स आर यूजलेस, या फिर fears confines and limits one's scope. ठीक है, तो चार ऑप्शन है आपके सामने, जो करेक्ट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। ट्वेल्थ क्वेश्चन है आपके सामने, when did Douglas finally conquer his fear. ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए है when his instructor gave his approval, या फिर ऑप्शन बी है when he tried swimming alone at different places, या ऑप्शन सी है ए एंड बी बोथ, या फिर ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा when he tried swimming alone at different places. तो डगलस ने फाइनली कब अपने डर पे काबू पाया? जब वो अकेला अलग-अलग जगहों पर खुद तैरने लगा। ठीक है, और तेरहवां क्वेश्चन है अब आपके सामने, thirteen question, how did the author learn swimming. तो इसका ऑप्शन ए है with the help of his father, या फिर with the help of swimming instructor, या ऑप्शन सी है यहाँ पे with the help of his mother, या नन ऑफ दीज। इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। ठीक है, तो दो क्वेश्चन टास्क के लिए आपके पास हो गए हैं। अब फोर्टीन क्वेश्चन है आपके सामने, Douglas father took him to a beach in. Douglas के फादर ने जो उसको डगलस को लेके गए थे जिस बीच पे, वो कहाँ पे था? जर्मनी में, या फिर कैलिफोर्निया में, या फिर ब्राजील में, या इंग्लैंड में। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कैलिफोर्निया हो जाएगा, क्योंकि वो कैलिफोर्नियन बीच था जहाँ पे डगलस एंड उसके फादर गए थे। फिफ्टींथ क्वेश्चन है अब आपके सामने, what do you infer from the line the instructor was finished. यानी कि ये लाइन जो है इससे आप क्या समझते हो, ठीक है, कि ये जो लाइन थी the instructor was finished, option A है ही गिव अप, क्या उसने गिव अप कर दिया था, या फिर his task was complete, option C है ए एंड बी बोथ, या फिर नन ऑफ दीज। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हिज टास्क वाज कंप्लीट, क्योंकि इंस्ट्रक्टर ने डगलस को एक परफेक्ट स्विमर बना दिया था और डगलस अब और ज्यादा पानी से नहीं डरता था। तो यहाँ पे अब इंस्ट्रक्टर का काम खत्म हो चुका था, ठीक है, उसका टास्क पूरा हो चुका था। तो ये आज के हमारे 15 क्वेश्चन खत्म होते हैं। यहाँ पे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना जो मैंने आपको टास्क के लिए दिया है, और चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।